Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सके। क्या पढ़ना है आज आपको? पढ़ना है phylum hemichordata, नॉन कॉर्डेटा पूरी तरीके से हम लोगों ने खत्म कर लिया है। इकाइनोडर्मेटा बहुत ही छोटा फाइलम था, बहुत बेहतरीन कैरेक्टर और कलरफुल वर्ल्ड की तरह आपको मैंने उसको पढ़ाया, ठीक है। टोटल एक घंटे सत्रह मिनट में हम लोगों ने इसको खत्म किया है। हमने एक एक चीज इवन फाइलम के बारे में भी मैंने आपको पढ़ा दिया है। इससे बेहतरीन आपको नहीं मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। So let's get started with another phylum called as Hemichordata. क्या कारण है किसको हम hemichordata बोलते हैं? बहुत सारे जो साइंटिस्ट थे वो पहले इसे कॉर्डेटा में ले पकड़ के ले गए थे, पर बाद में इनने लात मारी और ये फिर से नॉन कॉर्डेटा में आ गया। Actually hemichordata has the connecting link between the chordata and non chordata, please always remember this, ठीक है। एक्चुअली कॉर्डेटा का लक्षण इसमें क्या होता है कि कॉर्डेटा में एक विशेष प्रकार का लक्षण होता है that called as notochord. क्या कहलाता है? नोटोकॉर्ड कहलाता है। Notochord is what? Back side में रॉड जैसा एक स्ट्रक्चर जो बचपन से प्रेजेंट हो। लोगों ने सोचा कि है इनके पास, बाद में समझ में आया कि नोटोकॉर्ड नहीं है भैया, ये तो स्टोमोकॉर्ड है। क्या होता है, चलना शुरू करते हैं बाबा मोशाय। So let's start phylum Hemichordata, the लक्षण, आधा लक्षण of the chordata, it is the Balanoglossus, okay, tongue worm, acorn worm. तो बिना समय गवाए जल्दी से इधर आ जाएं। Let's start with the general characteristics, ठीक है। उकी हैबिटेट, ये मराइन एनिमल्स हैं, they are exclusively marine. कितने फाइलम पढ़े जो एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं? पहला मैडम आपने बताया था हम लोगों को टीनोफोरा, दूसरा आपने बताया इकाइनोडर्मेटा, और तीसरा आज आप बता रही हैं hemichordata. ये क्या होते हैं? ये होते हैं फॉजेरियल, मतलब बिल बनाने वाले, छोटी छोटी बरो बना के रहने वाले, ठीक है। ओके, तो ये एक सब फाइलम है, पर हम फाइलम के अंदर ही हम लोग NCERT में पढ़ रहे हैं इसको। शेप जो होता है इनका वॉर्म लाइक होता है, ठीक है, लंबे लंबे सर्पीले सांप जैसे पतले पतले आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। इसीलिए हम इन्हें टोंग टंग वॉर्म, ठीक है, टंग वॉर्म भी कहते हैं, इनको हम एकॉर्न वॉर्म भी कहते हैं, कॉर्न एक फल होता है, एकॉर्न वॉर्म भी कहते हैं, बुल टंग वॉर्म भी कहते हैं, बुल की जीभ जैसा वॉर्म कहते हैं, ठीक है। ब्रिटल होता है, लसीला, सरपीला, कमजोर, सॉफ्ट सॉफ्ट, ठीक है, अजीब सा लसला सा, ओके।
जर्म लेयर आपने शुरू कर दी है, कहां से शुरू कर दी है बच्चों? आपने जर्म लेयर शुरू कर दिया है दैट प्लेटेहेलमिन से ट्रिप्लोब्लास्टिक, अब हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक पकड़े रहेंगे जब तक कॉर्डेटा खत्म नहीं हो जाता। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक है, बायलेटरल सिमेट्री है, लंबा आपको दिखाई दे रहा है, बीच से आप दो इक्वल भागों में इसे काट सकते हैं। अच्छा, ये क्या करता है ना, समंदर के नीचे, ठीक है, समंदर के नीचे जैसे उथला पानी शैलो वाटर पे जहां पर मिट्टी रहती है, मिट्टी के नीचे एक गुफा बना लेता है, ठीक है, और ये गुफे के अंदर ही रहता है। गुफा मतलब दैट छोटा सा बिल, ठीक है। तो ये क्या करता है कि ये छोटी सी बरो बना लेगा ऐसा और इसी के अंदर फंसा रहेगा, ठीक है, और उसके बाद फिर जो करना है इसको अंदर करेगा, बाहर आएगा ही नहीं, बाढ़ में जाए हमको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसके बारे में, आ जाओ। ये इसका स्ट्रक्चर है। तो इनकी बॉडी जो होती है बेसिकली इनकी बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है। बॉडी के बारे में बात करते हैं। ये होता है इनका प्रोबोसिस, ठीक है, लिख दूं क्या यहाँ पे अगर आपको दिख नहीं रहा है ये पार्ट तो, तो ये होता है इनका प्रोबोसिस, ठीक है, ये होता है इनका कॉलर, ठीक है, और ये है इनका ट्रंक, ठीक है, एक्चुअली ये कॉलर, ठीक, ये कॉलर और ये हो गया इनका ट्रंक। तो इनकी बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है, प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक, ठीक है। आ जाओ आगे। सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाने से पहले मैं आपको बताऊं कि ये जो बरो बना के रहता है, ठीक है, तो ये बाहर ही नहीं आता। क्यों नहीं बाहर आता? क्योंकि ये क्या करता है कि इसके ऊपर से पानी गुजरता है, बरो के ऊपर से, तो जो भी पानी आ, मिट्टी के ऊपर से गुजरेगा तो जो भी छन छन कर बाहर आएगा ये उसको खाता रहता है, ठीक है। और ये पता है बच्चों, ये फिल्टर फीडर होते हैं। प्लीज ऑलवेज रिमेंबर दिस कि ये कैसे होते हैं, फिल्टर फीडर, ठीक है। फिल्टर फीडर का मतलब ये है कि भले ही ये सब कुछ खा ले, पर हमेशा ये वही खाते हैं जो इनको पसंद है। मुंह में वाले सब कुछ भर लें, पर ये खाएंगे वही जो इनको खाना है। So they are filter feeder, they always live in the छोटा सा बरो इनसाइड द सी, ठीक है, उसके ऊपर पानी गुजरता है, फिर जो भी इनको खाना है ये खाते रहते हैं पर बाहर नहीं आते, ओके। फिर मैडम पॉटी कैसे जाते हैं, ये अपना पूंछ निकालते हैं और फिर उस बरो के ऊपर कर लेते हैं और फिर पूंछ को अंदर कर लेते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम इनका कैसा होता है बच्चों। सर्कुलेटरी सिस्टम होता है इनका ओपन टाइप का। ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम हम लोगों ने कहाँ पढ़ा? अरे भैया अपन तो सीधे बात करते हैं क्लोज टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम। क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम कॉर्डेट्स के पास होता है और होता है ऑर्थ्रोपोडा के पास, बाकी सबके पास ओपन टाइप का है, ठीक है। सॉरी एनिलिडा के पास और कॉर्डेटा के पास, ऑर्थ्रो के पास ओपन है, ठीक है। ब्लड इनका कलरलेस होता है, there is no blood cells, ठीक है, जरूरत ही नहीं है, इनका ब्लड कलरलेस होता है। और हार्ट जो होता है बॉडी में पिछले हिस्से पर होता है, okay. Now next thing is skeletal tissues की बात करते हैं। इनकी बॉडी में बोन्स थोड़ी बहुत हो सकती हैं, पर इनकी बॉडी में कोई स्केलेटल टिश्यू नहीं होता, इसलिए सर्पीले लचीले जो है हीरोइन टाइप के होते हैं, ओके। नाउ अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना, एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। अभी आपको मैंने बताया था कि ये जो होते हैं छोटे छोटे होते हैं और ये बरो के अंदर रहते हैं, ठीक है। छोटी सी बरो खोद लेते हैं और उसके अंदर पड़े रहते हैं, और जान दो पुष्पा, अपने को मतलब नहीं है, ठीक है, ओके। फिर अभी फर्टिलाइजेशन के बारे में बता रही हूँ। इसके बाद मैं आपको इस पार्ट के बारे में बताती हूँ, exactly what is the means of proboscis. Proboscis का मतलब होता है सूंड, ठीक है, सूंड, जैसे हाथी की सूंड होती है ना, वैसे इनके पास भी सूंड होती है। अच्छा, इसके बारे में आप ध्यान से समझना मेरी बात को। प्रोबोसिस जो है इनके में सबसे ऊपर वाला पा, पार्ट होता है, ठीक है, और इन ये एक्सक्रीटरी फंक्शन के होते हैं, ठीक है। इनके पास एक सिंगल ग्लोमेरुलस होता है, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ग्लोमेरुलस के बारे में। तो इनके पास एक सिंगल ग्लोमेरुलस होता है जो कि एक्सक्रीशन का वर्क करता है। और ये सिंगल ग्लोमेरुलस प्रेजेंट कहां पर है? It is present into the proboscis. So proboscis has the excretory in nature. Now next thing is कि प्रोबोसिस का दूसरा काम है, सूंड जो होती है वो क्या करने का काम करती है? सूंड जो है वो बरो खोदने का काम करती, खोदती रहती, खोदती रहती, खोदती रहती, खोदती रहती, ठीक है। तो सूंड जो होती है वो बरो खोदने का काम करती है। इनकी भी सूंड बरो को खोदने का काम करती है, साथ में वो एक्सक्रीटरी नेचर की भी होती है। नाउ नेक्स्ट थिंग समझ में आ गई। नाउ नेक्स्ट थिंग देखेंगे, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया। Okay, where it is. So germ layer bilateral symmetry हो गई। ओके, ये मैं इतना कैसे पीछे आ गई? प्रोबोसिस एक्सक्रीटरी सिस्टम आप समझ गए? अभी पीछे दो एक स्लाइड मैंने स्किप कर दी, पर मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। तो इनके बॉडी में एक्सक्रीशन जो होता है वो सिंगल ग्लोमेरुलस ना, सिंगल ग्लोमेरुलस जो है ये बेसिकली एक्सक्रीटरी नेचर का है, ये अपने को अच्छे से बात क्लियर हो गई। It is present into the proboscis, ये एक्सक्रीटरी नेचर का है, ये भी अपने को बात समझ में आई। प्रोबोसिस से मुझे एक चीज याद आई कि प्रोबोसिस वाले पार्ट में, ठीक है, एक why it is called as hemichordata भी आपको ये आंसर मिलना चाहिए, हालांकि अभी तक तो आपको मिल भी गया होगा। तो जो आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम में जो सिंगल ग्लोमेरुलस है ये प्रोबोसिस पे प्रेजेंट होता है and it is the excretory nature. ये कम से कम 25 बार मैं बोल चुकी हूँ, आप समझना मेरी बात को। प्रोबोसिस की बात कर ही रहे हैं तो मुझे एक चीज याद आई है और मैं यहीं पे बता देती हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनका जो प्रोबोसिस रहता है उसमें एक हॉलो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे कि इनका जो प्रोबोसिस रहता है उस पर एक हॉलो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, it is called as stomochord, ठीक है। अगर मैंने बोला है तो ठीक है, नहीं बोला है तो सुन ले। ये एक हॉलो स्ट्रक्चर, हॉलो स्ट्रक्चर खाली खोखला स्ट्रक्चर होता है, इसे हम स्टोमोकॉर्ड कहते हैं। इसे हम लोग दूसरी भाषा में बकल डिवर्टिकुलम भी कहते हैं। क्या करते हैं? बकल डाइवर्टिकुलम, कुछ भी कह दो जो तुम्हारा मन करे, ठीक है। तो इसे हम बकल डाइवर्टिकुलम या स्टोमोकॉर्ड कहते हैं। और रस्सी present into the mouth is called as stomochord. Buccal diverticulum को अर्लियर कंसिडर किया गया कि ये नोटोकॉर्ड है भैया, ठीक है। लोगों ने ये सोचा earlier it is considered as as notochord, पर एक्चुअली ये नोटोकॉर्ड नहीं है, इसलिए पहले इसको सब फाइलम में रखा गया कॉर्डेटा के। हालांकि हम लोग कॉर्डेटा के सब फाइलम में इसका एक नाम पढ़ेंगे, पर बाद में इसको लात मार के भगा दिया गया, भाग यहाँ से तू, क्योंकि जब लोगों को ये पता चला कि ये तो भैया स्टोमोकॉर्ड है जिसका नेचर जो है वो नोटोकॉर्ड जैसा है ही नहीं, तो इसको भगा दिया गया, एक अलग फाइलम बना दिया गया। NCERT में हम लोग hemichordata को एक अलग फाइलम के तौर पे पढ़ते हैं, पर आज भी बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जो आपके hemichordata को सब फाइलम ऑफ कॉर्डेटा बताती हैं। पर अगर मैंने भी तुम्हें ये बताया है तो हमेशा ये चीज याद रखो कि अब ये कॉर्डेटा के अंदर नहीं आता। इवन मैं एक चीज आपको बताऊं कि इसके अंदर hemichordata के अंदर टोटल 90 के आसपास स्पीशीज है, ठीक है। हाउ मेनी स्पीशीज? 90 के आसपास hemichordata के पास स्पीशीज है and it shows more resemblance with the Echinodermata. समझ में आई बात? सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इसके पास एक नेचर है जिसकी वजह से कॉर्डेटा में रखा गया। It is a present of stomochord which is called as Buccal diverticulum, ठीक है। It is a hollow structure considered as notochord, but actually it is not the notochord because they don't have characteristics of the notochord. Now next thing जो अब आपको समझनी है, इसको अर्लियर लोग समझते थे, वो तो सब कहानी क्लियर हो गई अपने को। 90 स्पीशीज है, इट इज मोर इक्वल, मतलब it is more similar and it is more closer to the Echinodermata, not the Chordata, ठीक है। सिर्फ एक कैरेक्टर की वजह से थोड़ी इसको कॉर्डेटा में घुसा सकते हैं, समझे कि नहीं समझे? तो कॉर्डेटा में नहीं घुसा गया। स्ट्रक्चर में आपको बहुत ज्यादा कुछ समझना नहीं है। दे हैव कॉलर, इनको तो मैंने डिवाइड करवा ही दिया था, ठीक है। नेक्स्ट आप देखें, ये जो आपको दिख रहा है इसे आप कहते हैं आपके जेनाइटल विंग्स, ठीक है, जेनाइटल विंग्स हैं ये, ओके। ये है इनके हिपैटिक सीका, डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है, हिपैटिक रीजन डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है। एनस, एनस का तो बहुत बड़ा रोल होता ही है भैया, आपको मैंने बताया कि ये क्या करते हैं कि बरों के अंदर घुस जाते हैं और अपनी टंग से ओ हो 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 हमें एक्सक्रीशन करना है, और अपनी पॉटी को उस जगह पर कलेक्ट करते जाते हैं। It is called as worm casting to, ठीक है। तो पूंछ को बाहर निकाल निकाल के देते जाते हैं और बाहर बरों के बाहर फ्यूजोरियल हैं तो बाहर निकाल के दे सकते हैं। वेरी स्लो मूविंग लिस्टलेस से चिपचिपे दिखाई देते हैं। दे डोंट हैव आर्म्स, ठीक है। They don't have any type of characteristics like the Chordata, ठीक है। आई बात समझ में? इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी ना? अब हम लोग बात करते हैं इसके आगे की। हाँ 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 सो एक्सक्रीटरी सिस्टम आपको समझ में आया, नर्वस सिस्टम। अच्छा, एक चीज मैंने आपको और बतानी है यहाँ पर कि हाँ, जो इनका ब्लड सेल्स हैं वो ब्लड सेल्स इनमें नहीं होती, पर बहुत सारी बुक में अमीबॉइड टाइप की ब्लड सेल्स दिखाई गई हैं, पर ये ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प नहीं करती, इसलिए लोग इसको कंसिडर कर लेते हैं कि भैया ब्लड में कोई सेल्स ही नहीं है। But they have some, some books have the reference that इनके पास अमीबॉइड टाइप की ब्लड सेल्स है, पर वो ट्रांसपोर्टेशन में काम नहीं करती, इसलिए हम लोग बोल देते हैं कि है ही नहीं। नर्वस सिस्टम कैसा होता है भैया? Nervous system non chordate type का होता है। नॉन कॉर्डेट का नर्वस सिस्टम कैसे पढ़ाया था आपको, कुछ याद है कि सब भूल गए? बस बात वही है कि आया गया और साफ हो गया, ठीक है। नॉन कॉर्डेट का नर्वस सिस्टम कैसे पढ़ाया था आपको मैंने?
मैंने आपको बताया था कि इनके बॉडी में क्या प्रेजेंट होते हैं, दे हैव गैंग्लियास, ठीक है, दे हैव गैंग्लियास, अगर आपको याद होगा तो, सो दे हैव गैंग्लियास, ओके, ये याद है आपको। गैंग्लियास क्या होते हैं? Ganglias are the group of cyton. Cyton क्या होता है? Cyton is the cell body और the upper part of the neuron. Nephron, nephron क्यों बोल रही हूं मैं, ठीक है, ओके। नाउ अब आप इससे क्या निकलती है आपकी, ध्यान से मुझे बताएंगे, इससे आपकी निकलती है, ध्यान से देखिए, इससे आपका कुछ ऐसा स्ट्रक्चर निकलता है। कहीं कहीं पर आप लोगों ने इसको ऐसा भी पढ़ा होगा तो भी कोई गड़बड़ नहीं है, अगर कहीं आपने इसको ऐसा भी पढ़ा है तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, ओके। अगर आप ऐसा बोल दें कि इनके पास, ठीक है, ये देखिए, इनके पास double solid ventral nerve cord होती है, ठीक है, तो भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। इनकी जो नर्व कॉर्ड होती हैं, so we considered it as a brain, but we are considering not exactly it is a brain, and they have solid, ठीक है, they have solid, okay, ventral, solid लिख दिया है मैंने, sorry, so they have solid ventral, ठीक है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड, ठीक है, नर्व कॉर्ड, ठीक, नर्व कॉर्ड, ठीक। अब समझें कि ये हो गई double solid ventral nerve cord. इसको हम लोग थोड़ा सा नीचे बना लें तो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। ये तो पूरा डायग्राम ही मिट गया। हम्म, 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 चलो देखो, अब हम इसको थोड़ा सा ऐसा बना लेते हैं, अपन ऐसा करते हैं कि इसको ऐसा बना लें। अब सही है ना? हाँ, अब सही है। इसको आप कभी कंसिडर मत करें, it is a double solid ventral nerve cord. अब समझें कि ये गैंग्लियोनेटेड होती है, कैसी होती है? गैंग्लियोनेटेड, लुक एट दिस, ठीक। तो यहाँ पर भी गैंग्लियॉन्स प्रेजेंट होते हैं जो इनकी नर्व कॉर्ड है, ठीक, और ये गैंग्लियॉन्स एक दूसरे से साइड आपके एक्सॉन वाले पार्ट से कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। तो इनकी नर्व कॉर्ड कैसी होती है? गैंग्लियोनेटेड। गैंग्लियोनेटेड का मतलब समझ में आया आपको? गैंग्लियोनेटेड का मतलब यहाँ के जो नर्व कॉर्ड है, दोनों नर्व कॉर्ड को कनेक्ट कौन करते हैं? Ganglions. Ganglions is the group of cyton, so this is the cyton ना, दिस इज द साइटॉन, ठीक, and this is the axon, okay. तो ग्रुप ऑफ साइटॉन के एक्सॉन भी तो होंगे ना, तो ये हो गया ग्रुप ऑफ साइटॉन, इनके एक्सॉन कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो कुल मिला के इनका ऐसा ही पूरे नॉन कॉर्डेट में भी अपन लोगों ने पढ़ा है नर्वस सिस्टम, उसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। सीधी सीधी याद रखो कि नर्वस सिस्टम के बारे में अगर हम लोग पढ़ रहे हैं तो एक टर्म याद रख लो, ये तो सिर्फ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है बच्चों, इसमें कोई कहानी नहीं है। तो अगर तुमको लगता है कि बहुत भयंकर कहानी है, बिल्लू भयंकर है, तो नो नो नो, इसमें कोई कहानी है ही नहीं। सिर्फ याद रखो, एक टर्म का मतलब याद रखो ना, अगर नॉन कॉर्डेट में पूछे तो सॉलिड, ठीक, वेंट्रल, ओके, दूसरा टर्म है ट्यूब्यूलर, नेक्स्ट गैंग्लियोनेटेड, ठीक है, ये भी याद रखो, गैंग्लियोनेटेड, ओके, और नर्व कॉर्ड। तो ये इस प्रकार की नर्व कॉर्ड पूरे कॉर्डेट में प्रेजेंट, नॉन कॉर्डेट में प्रेजेंट होती है। और ऐसे ही इसमें भी है। एक्चुअली हेमी कॉर्डेट में दोनों के लक्षण हैं, ये तो आपको पता है, ज्यादा नॉन कॉर्डेट के होते हैं, ठीक है। सेक्सेस जो होते हैं वो यूनिसेक्सुअल होते हैं, ये आपने देखा कि इनके जो सेक्स होंगे मेल और फीमेल अलग अलग होंगे। पानी में जो फीमेल होगी वो अपना अंडा छोड़ती रहेगी और मेल जो होगा वो क्या करेगा, वो करेगा ये कि मेल अपना स्पर्म छोड़ता रहेगा। एक्चुअली इनके जो गोनाड्स होते हैं ना वो खा लिए जाते हैं। पानी में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म रहते हैं, बहुत सारे जीव रहते हैं, दे दनादन दे दनादन इनको खा जाते हैं, इनको छोड़ते ही नहीं है। पर जो बच गए वो फर्टिलाइजेशन कर लेते हैं। तो सेक्सेस इनके यूनिसेक्सुअल होते हैं, रिप्रोडक्शन इनका सेक्सुअल होता है। भैया इतने डेवलप तो कैरेक्टर होंगे ही इनके में, ठीक है। तो इनका जो रिप्रोडक्शन होता है सेक्सुअल होता है, मेल और फीमेल आपस में मिलते हैं, अगर बच गए तो वैसे खा लिए जाते हैं। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, मतलब बाहर निकाल के, बरों से बाहर निकालते हैं, मतलब बरों में ये कुछ भी नहीं करते हैं, ठीक है। डेवलपमेंट इनका डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट हो सकता है। और इनका जो डेवलपमेंट में जो लार्वा है बच्चों वो टॉर्नोरिया लार्वा है। और टॉर्नोरिया, टॉर्नेरिया ये एक फ्री लिविंग लार्वा होता है, जैसे काइनोडर्मेटा में भी आपने पढ़े होंगे फ्री लिविंग लार्वा, ठीक। तो इनका जो लार्वा होता है वो होता है फ्री लिविंग, ये याद रखिएगा, इधर उधर घूमता रहता है। और metamorphosis process free living larva होता है, इसमें होता है metamorphosis. Metamorphosis is the process जिसमें डेवलपमेंट होता है। मेटामॉर्फोसिस के दौरान the larva is converted into the adult, simply इधर उधर घूम फिर के। तो इनको कोई टेंशन नहीं कि यहाँ डेवलप होंगे, यहाँ डेवलप होंगे, यहाँ डेवलप होंगे, नो, कोई टेंशन की बात है ही नहीं इसमें, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हुआ। नाउ ये आपको इसमें कोई परेशानी तो नहीं। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं हम लोग। एग्जाम्पल्स जो है बलानोग्लॉसस, ठीक है, बलानोग्लॉसस इसका बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है, ठीक है। इसे हम acorn worm, acorn is a fruit, ठीक है, एकॉर्न वॉर्म टंग वॉर्म भी कहते हैं, ठीक है, या इसको आप बुल्स टंग वॉर्म भी कहते हैं, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर था बेसिकली वो बुल के टंग जैसा दिखाई पड़ता था, पर एग्जैक्टली ऐसा है नहीं, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको बताया था ना ये फिल्टर फीडर होते हैं, सीलियरी फीडर्स होते हैं, तो ये हर कुछ छान छान कर खाते हैं, तो इनको ज्यादा कोई स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। सैकोग्लॉसस ये इसका दूसरा एग्जाम्पल है, बलानोग्लॉसस ज्यादा याद रखने की जरूरत है, ठीक है। तो अब टेक्सोनॉमिस्ट जो होते हैं वो hemichordata को कॉर्डेटा में इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। इसके लिए सेपरेट फाइलम बना दिया गया है hemichordata. अगर मैं आपको क्लासिफिकेशन पढ़ाऊं, इवन बुक में भी जितने क्लासिफिकेशन दिए हैं, इंटरनेट पे भी जितने क्लासिफिकेशन दिए हैं, उसमें सब फाइलम करके इंक्लूड करता है, पर हमको वो नहीं पढ़ना है because now it is considered as phylum, ठीक है।
ओके, तो ये फाइलम अलग से बनाया गया। Hemichordata is the connecting link between the chordata and non chordata. ये नीट के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकता है कि कौन सा फाइलम जो है कनेक्टिंग लिंक है नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा का, ठीक है। So this is all about what hemichordata. Let me talk about from the starting. Habitat की बात करते हैं हम लोग, मतलब मैं एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। हैबिटाट की बात करते हैं, ठीक है। अगर आप हैबिटाट को देखें कि इनका कहाँ है तो ये कहीं भी रह सकते हैं, ठीक है, तो ये कहीं भी रह सकते हैं। ओके, कहीं भी रहने का मतलब ये है कि मोस्टली एक्वेटिक हैं, क्योंकि ऑर्गेनिज्म ही ऐसा है। एक्वेटिक एनवायरनमेंट में भी ये बिल बनाकर रहते हैं, दे आर फोजेरियल, ठीक है। शेप इनका जो है वो लंबा चिपचिपा लसलसा टंग जैसा होता है, इधर उधर घूमते रहते हैं, क्योंकि ये ऑर्गेनिज्म कैसे वेल डेवलप्ड है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, सिमेट्री बायलेटरल सिमेट्री होती है, कोई टेंशन की बात नहीं है। दूसरी है body wall single layered epidermis है, सीलोम होते हैं, और ये एकाइनोडर्मेटा सेंट्रोसिलोस शुरू हो चुका है। क्या होता है एंट्रोसिलस? लेक्चर लगाओ, पढ़ के आओ, फिर मुझे बताओ। Digestive system ciliary feeder, filter feeder होते हैं, तो भले ही ये बरों के ऊपर से पानी निकलता रहता है, but they choose to select and they will eat what they want, ठीक है। तो ये वही खाते हैं जो उनको ये पसंद होता है, ऐसा कुछ भी उठा के खाना नहीं शुरू कर देते, क्योंकि इनका वॉर्म जैसा शेप होगा वैसी उसकी एलिमेंट्री कनाल होगी। They have pharyngeal gill slits, ठीक है। Actually not pharyngeal gill slits, pharyngeal gill slit is a specific character of the chordata, only the gill slit जिससे ये रेस्पिरेशन करते हैं। ओके, वेनेडियम होता है इनका रेस्पिरेटरी पिगमेंट। ओके, ये सारी चीजें मैंने अभी आपको पढ़ा दी, ठीक। So this is all about the hemichordata. इसके अलावा इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। Please always remember hemichordata is the connecting link between the two chordata and the non chordata. पर अब हम इसे कॉर्डेटा के अंदर नहीं रखते हैं, कहीं लिखा भी होगा तो उसे इग्नोर मारिएगा, क्योंकि अब हम लोगों ने इसके लिए एक नया फाइलम बना लिया है, ठीक है। So I hope you learn and enjoyed the video. In the next class I will tell you something new. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और लेक्चर्स को देखते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कॉर्डेटा शुरू होने वाला है, ये एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। Thank you so much.